माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों 24 जनवरी 2020 को शनि धनु राशि से निकलकर मकर राशि में गोचर करेंगे। इससे वृश्चिक राशि वालों को शनि की साढ़े साती से मुक्ति मिल जाएगी, जिस कारण इस राशि के जातक शनि की साढ़े साती के प्रभाव से मुक्त हो जाएँगे। इस लिहाज से नया साल आपके लिए राहत भरा रहेगा, काफ़ी अच्छा रहेगा। लंबे समय से रुके हुए आपके कार्य सभी पूरे होंगे। शनि की साढ़े साथी का प्रभाव आपकी राशि से 24 जनवरी के बाद हट जाएगा। 24 जनवरी के बाद आपकी राशि पर आपकी लव लाइफ, नौकरी, व्यापार, स्वास्थ्य, हर चीज़ पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, हर लिहाज से आपके लिए शनिदेव क्या अच्छा करने वाले हैं, तो आइए जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं नौकरी की। सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वाले जातकों के लिए नया साल काफ़ी उत्तम रहेगा। आपको एक अच्छी सरकारी नौकरी इस साल मिल सकती है। इसके साथ ही प्राइवेट नौकरी करने वाले जो जातक हैं, उनके लिए भी ये साल बहुत ही शुभ संकेत दे रहा है। आप अपने कार्यों से अपने बॉस को इम्प्रेस कर पाने में सक्षम होंगे, जिस कारण आपका प्रमोशन भी हो सकता है। आपको अपनी मेहनत के अनुसार फल प्राप्त होंगे। काम के लिए आपको विदेश जाने का ऑफर भी मिल सकता है। नौकरी परिवर्तन करते समय जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, सावधानी से काम करें। दोस्तों, अब बात करते हैं बिजनेस की। इस राशि के व्यापार करने वाले जातकों के लिए ये साल बहुत ही शुभ रहने वाला है। निवेश में आपको लाभ मिलेगा, लेकिन इन्वेस्टमेंट करते समय आपको सावधानी बरतनी होगी। पार्टनरशिप में कोई काम शुरू कर सकते हैं। रियल एस्टेट का बिजनेस करने वाले लोगों के लिए ये साल काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आपको इस साल अपने दुश्मनों से काफ़ी सतर्क रहना होगा। अब बात करते हैं हेल्थ की, कि हेल्थ पर शनि देव का क्या प्रभाव आप पर पड़ने वाला है इस साल। स्वास्थ्य के लिहाज से ये साल थोड़ा सा परेशानी भरा रहेगा। बड़ी बीमारी नहीं, लेकिन मौसम को बदलते हुए देख आपकी तबीयत बिगड़ सकती है। इसलिए योग और व्यायाम से अपने स्वास्थ्य को स्वस्थ रखने की कोशिश करें। दोस्तों, अब बात करते हैं प्रेम की। लव लाइफ आपकी कैसी रहेगी? पार्टनर से बात बात पर झूठ बोलने के कारण आपका झगड़ा हो सकता है। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि अपनी पार्टनर से सभी बातें शेयर करें, झूठ ना बोलें। अगर आपका झूठ वो पकड़ते हैं तो ये आपके लिए परेशानी का कारण बन सकती है। किसी करीबी के कारण आपकी लव लाइफ में भूचाल आने के आसार भी हैं। विवाहित जातकों को अपार सुख की प्राप्ति होगी। पूरे साल पार्टनर के साथ जगह जगह घूमने के योग बन रहे हैं। आप कहीं ना कहीं हर एक दो महीने में घूमने जाते रहेंगे पूरे साल। जो जातक अभी शादीशुदा नहीं है, प्रेम बंधन में नहीं है, तो वो उन्हें अपने कार्यस्थल पर किसी से प्रेम हो सकता है। जीवन साथी के परिवार वालों से आर्थिक सहायता भी आपको मिल सकती है। दोस्तों, शनि देव एक ही राशि में करीब ढाई साल तक रहते हैं।
वो जिस भी राशि में मौजूद होते हैं, उस राशि के साथ ही एक राशि आगे और पीछे की राशि पर अपना प्रभाव ज़्यादा रखते हैं। उदाहरण के लिए अगर 24 जनवरी को वो धनु राशि से मकर राशि में जा रहे हैं तो मकर के आगे की राशि कुंभ पर उनकी साढ़े साती शुरू होगी। ढाई साल बाद जब वह कुंभ राशि में जाएँगे तो साढ़े साती अपने शीर्ष पर होगी और इसके बाद जब वह ढाई साल बाद मीन राशि में जाएँगे तो कुंभ की साढ़े साती उतर जाती है। इसे साढ़े साती इसलिए कहते हैं क्योंकि एक राशि पर ढाई ढाई साल के तीन प्रभाव शनि के आते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के ऊपर से 24 जनवरी 2020 को शनि की साढ़े साती खत्म हो जाएगी। वृश्चिक राशि के जातक पिछले सात सालों से शनि की साढ़े साती के प्रभाव में थे। इस अवधि में उन्होंने शनि के प्रभाव से कई परेशानियों का सामना किया। इस बीच उन्हें कुछ अच्छे परिणाम भी मिलेंगे। 24 जनवरी से वृश्चिक राशि के कुछ जातक अच्छा महसूस करेंगे। अगर इस साल आप व्यापार हेतु कोई नया काम करने की सोच रहे हैं तो ये समय, ये कार्य करने का बहुत ही बेहतर समय है। आर्थिक स्थिति भी आपकी सामान्य रहेगी, कार्यों में कोई रुकावट नहीं आएगी। किसी मित्र की सहायता से आपके रुके हुए काम सुचारू रूप से बनने लगेंगे, लेकिन उसी मित्र के साथ किसी नए काम की शुरुआत बिल्कुल ना करें। दोस्तों, साल के मध्य में माता से किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है, लेकिन मामला अंडर कंट्रोल ही रहेगा। अगर आप किसी कारण से अपनी शिक्षा को छोड़ चुके हैं, पढ़ने का मन बना रहे हैं, तो इसमें भी कामयाबी मिलने की संभावना पूरी है। बस अपने आलस को त्यागना है और जमकर मेहनत करनी है। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।